हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका electrical friend यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Nuclear Power Corporation of India Limited NPCIL Narora Bulandshahr Uttar Pradesh तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट का फुल नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। ITI एंड Diploma वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और इसका एडवर्टीजमेंट नंबर आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसका एडवर्टीजमेंट नंबर दिया गया है। इसका फॉर्म आज की डेट यानी कि 13 दिसंबर से फॉर्म इसका आज स्टार्ट हो चुका है और 6 जनवरी 2023 इस फॉर्म की लास्ट डेट होगी अप्लाई करने के लिए। ये दोस्तों बता दूं आपको, ये परमानेंट जॉब आपको होगी, ये गवर्नमेंट जॉब होगी। ऑल इंडिया कैंडिडेट मतलब किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। ITI एंड Diploma वाले के लिए आपके यहाँ वैकेंसी होगी कैटेगरी फर्स्ट कैटेगरी सेकंड में, stipendiary trainee first and stipendiary trainee second technician की और आपका साइंटिफिक असिस्टेंट की वैकेंसी होगी, ठीक है। तो इस पीडीएफ को आप चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ से इसको आप प्राप्त कर सकते हैं और अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट, आप चैनल पर पहली बार वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ऐसे ही अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को पसंद आने पे आप एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। प्लीज़ दोस्तों मेरा सपोर्ट कीजिए, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करिए और इस वीडियो जो अपने दोस्तों में शेयर भी कर दिया करिए। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे पोस्ट तो और भी है डिग्री वालों के लिए, लेकिन यहाँ पे डिप्लोमा और ITI वालों के लिए बेसिकली बात करेंगे जो टेक्निकल की, ठीक है। यहाँ पे आप कैटेगरी फर्स्ट में आप देख पा रहे हैं, ये आपकी वैकेंसी है मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले के लिए, ठीक है, जिसमें आप कैटेगरी फर्स्ट में इसको देख पा रहे हैं स्टिपेंडरी ट्रेनी साइंटिफिक असिस्टेंट की आपकी वैकेंसी होगी। इसमें टोटल उन्नीस आठ, ठीक है, ये आपको देख पा रहे हैं टोटल यहाँ पे पोस्ट आपको देख रहे हैं उन्नीस पोस्ट आपकी मैकेनिकल में है और आठ पोस्ट यहाँ पे इलेक्ट्रिकल में है और यहाँ पे एक पोस्ट आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स में दिया गया है, ठीक है। ये बातें हो गई जिसमें आपके डिप्लोमा वाले एलिजिबल हैं। फिर यहाँ पे हम आते हैं कैटेगरी सेकंड में, जिसमें आपके हमारे ITI वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपकी कैटेगरी सेकंड है, ठीक है। स्टिपेंडेड ट्रेनिंग ये भी होगी, टेक्नीशियन पोस्ट का नाम होगा। फिटर, यहाँ पे आपके फिटर में देख पा रहे हैं टोटल सोलह सीट है और इलेक्ट्रीशियन में आठ सीट है और इंस्ट्रूमेशन में आपके टोटल आठ सीट यहाँ पे दी गई है, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे, बाकी डिग्री वालों के लिए भी यहाँ पे पोस्टें हैं, आप अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे टोटल यहाँ पे 89 टोटल यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे सीट दी गई है, ठीक है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बारे में यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले नंबर आ जाता है आपका जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं, इनके लिए यहाँ पे दिया गया है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने एक चीज़ दिया हुआ है लेटर एंट्री को लेकर के, ठीक है। सबसे पहले इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पे आप सभी लोगों के पास जो है वो तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए electric mechanical electrical electronics engineering में, ठीक है। इन जो रिलेवेंट ट्रेड ट्रेड है आपका, इसी में जो है ब्रांच में आपका सिक्सटी परसेंट, ठीक है, सिक्सटी परसेंट कम आपका यहाँ पे मार्क नहीं होना चाहिए, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास अगर तीन साल का डिप्लोमा है, तीन साल का ये डिप्लोमा दोस्तों यहाँ पे ये बात हो रही है, अगर आपने हाई स्कूल करने के बाद आपने डिप्लोमा किया है तब इसको ये वैलिड माना जाएगा, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
या यहाँ पे और करके दिया है जो लेटर एंट्री वाले हैं, टू ईयर जो डिप्लोमा है उनके बारे में यहाँ पे बात हो रही है कि अगर आपके पास दो साल का डिप्लोमा है, साठ परसेंट मार्क है या उससे अधिक है, तब इसको अप्लाई कर सकते हैं मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले। लेकिन यहाँ पे इन्होंने दिया है अगर आपने इंटर यानी कि टेन प्लस टू अगर आपने किया है, टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ प्लस आपने अगर डिप्लोमा किया है तो दो साल का लेटर एंट्री से, तब इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ पे इन्होंने दे दिया, अगर आपने आईटीआई की बात किया है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा इस चीज़ को, अगर आपने दसवीं के बाद अपने आप आईटीआई किया है, आईटीआई के बाद अगर आपने डिप्लोमा में एडमिशन लिया लेटर एंट्री से, तो वो लोग इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। ध्यान से आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है, note the candidate who have the pursued diploma through the lateral entry to the second year diploma after tenth plus ITI are not eligible, ठीक है। यानी कि जिन्होंने डिप्लोमा टेंथ किया है प्लस उसके बाद आईटीआई किया है, आईटीआई करने के बाद डिप्लोमा में एडमिशन लिया है लेटर एंट्री के थ्रू, तो वो इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। और जो तीन थ्री ईयर वाले हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, या जिन्होंने टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ के बाद लेटर एंट्री में एडमिशन लिया है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ये चीज़ की अब बात कर लेते हैं आईटीआई वालों के लिए। देखिए यहाँ पे कैटेगरी सेकंड आपके है, ये आईटीआई वालों के लिए इसमें जो है ट्रेड में रखा गया है कैटेगरी सेकंड, इसको आप देख सकते हैं, इसको ध्यान से आप लोग इस चीज़ को देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका जो है टेंथ आप पास हो, टेंथ के साथ साथ आपका टेंथ में जो है वो मैथ और साइंस, ठीक है, मैथ और साइंस में दोनों में अलग अलग में आपके पास फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए, ठीक है। सौ में से आपका पचास नंबर होना चाहिए मैथ में और साइंस में, दोनों में अलग अलग, ठीक है। ये टेंथ की बात हो रही है। उसके बाद जो आपका ट्रेड है, आप चाहे इलेक्ट्रीशियन से किए हों या फिटर्स किए हों या इंस्ट्रूमेंटेशन से किए हों, उसमें आपका दो साल का आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए और रिलेवेंट ट्रेड से, ठीक है। और उसी ट्रेड में सर्टिफिकेट होना चाहिए जो आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, दूसरा ट्रेड वहाँ पे नहीं चलेगा बाद में, ठीक है। और साथ साथ इन्होंने ये भी किया है कि आपके पास जो है इंग्लिश कंपलसरी, ठीक है, इंग्लिश जरूर आपके पास इंग्लिश होना चाहिए, ठीक है, विदाउट इंग्लिश में नॉलेज होगा। और साथ साथ इन्होंने किया था at least one year relevant experience, इन्होंने एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा है कि एक साल का आपके पास जो है यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड रिलेवेंट फील्ड में, ठीक है। और इस पर जो है less than two year the candidates will have the one year relevant working experience after the complete of course, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा आईटीआई। आगे बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले स्टिपेंडरी फर्स्ट एंड सेकंड के बारे में यहाँ पे दिया गया है, तो सबसे पहले फर्स्ट के बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपका स्टिपेंडरी ट्रेनिंग फर्स्ट है, यहाँ पे आपका एक रिटन टेस्ट कराया जाएगा, उसके बाद आपका एक पर्सनल इंटरव्यू कराया जाएगा, ठीक है। जो आपका रिटन टेस्ट होगा वो दो घंटे का होगा, यानी कि एक सौ बीस मिनट का होगा, जिसमें से आपको जो है वो यहाँ पे मल्टीपल चॉइस आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो घंटे का आपका पेपर होगा, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका पूछे जाएगा इसमें पार्ट फर्स्ट में आपको पूछा जाएगा इंग्लिश होगी, जनरल अवेयरनेस होगा, जनरल एप्टीट्यूड होगा, ठीक है। बीस नंबर, ये सारे आपको बीस बीस नंबर होंगे, ठीक है। उसके बाद पार्ट सेकंड में जो आपका होगा रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन होगा, जो आपका ट्रेड होगा उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें साठ क्वेश्चन टोटल यहाँ आपके, आपके कितने हो गए, एक सौ बीस आपके हो गए। और यहाँ पर जो आपका प्रत्येक क्वेश्चन जो होगा वो तीन नंबर का होगा और एक क्वेश्चन गलत करने पर आपका एक नंबर यहाँ पे काट लिया जाएगा। ये बात हो गई कैटेगरी फर्स्ट यानी कि डिप्लोमा वालों के लिए बात हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और उसके बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा पाँच गुना कैंडिडेट को। उसके बाद आपको एक इंटरव्यू, फिर आपको पर्सनल इंटरव्यू भी आपको यहाँ पे कराया जाएगा। बाकी पीडीएफ आप इसको डिटेल से इसको देख लीजिएगा, उसके बाद इसको अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, जो आपका स्टिपेंडरी ट्रेनिंग सेकंड यानी जो आईटीआई वाले टेक्नीशियन वाले स्टूडेंट इनके लिए। देखिए इनका जो टेस्ट कराया जाएगा वो दो स्टेज में होगा। यानी फर्स्ट स्टेज में आपका जो कराया जाएगा एक घंटे का पेपर होगा, फिर सेकंड में आपका दो घंटे का पेपर कराया जाएगा, ठीक है। इसमें जो है ये उसके बाद दोस्तों क्या होगा, इसमें जो फर्स्ट स्टेज होगा इसमें आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। एक घंटे का आपका पेपर होगा, इसमें पचास क्वेश्चन टोटल पूछे जाएंगे, जिसमें से आपके मैथमेटिक्स से आपका जो है वो बीस क्वेश्चन रहेंगे, साइंस से आपके बीस क्वेश्चन रहेंगे, आपका जनरल अवेयरनेस से बीस क्वेश्चन रहेंगे, सॉरी दस क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। टोटल यहाँ पे फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। और यानी कि आपका ये हाई स्कूल लेवल का होगा। उसके बाद अगर आपने इसमें से प्रत्येक क्वेश्चन जो होगा वो तीन नंबर का होगा और एक गलत आपने कर दिया तो आपका एक नंबर कट जाएगा, ठीक है। इसमें आपको पास करने के बाद शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर आपका आता है स्टेज सेकंड के बारे में। तो स्टेज सेकंड जो आपका होगा ये एडवांस टेस्ट टेस्ट होगा, ठीक है। स्टेज सेकंड में ये आपका दो घंटे का कराया जाएगा। इसमें जो आपका फर्स्ट में जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे सेकंड के लिए, उनको यहाँ पे फिर से यहाँ पे आपका टेस्ट कराया जाएगा, जिसमें आपका दो घंटे का पेपर होगा, ठीक है। दो घंटे का पेपर होगा। इसमें भी आपका जो पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, होगा इसमें प्रत्येक के तीन नंबर आपको यहाँ पे दिया जाएगा, एक गलत पे आपका एक नंबर काट दिया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें हो गई, मतलब आपका दोनों का लगभग सेम यहाँ पे पैटर्न है। बाकी आप इसको अच्छे से यहाँ पे इसको देख सकते हैं। तो ये चीज़ें इसमें दिया गया है, ठीक है। एडवांस टेस्ट एक ही दिन में, देखिए यहाँ पे इन्होंने क्लियर किया है एक चीज़, आप लोग इसको ध्यान दीजिएगा आठ नंबर पर, ठीक है। इन्होंने कहा कि अभ्यर्थियों को प्रारंभिक एडवांस टेस्ट परीक्षा एक ही दिन में देनी होगी। प्रारंभिक परीक्षा प्रातः काल, काल में होगी और चरण दो के लिए चयनित अभ्यर्थियों को एडवांस परीक्षा सायं अपराह्न या सायंकाल में होगी, ठीक है। यानी दोस्तों आपका होगा क्या, जो आपका स्टेज फर्स्ट स्टेज सेकंड दोनों है यहाँ पे, stage one and stage two, इसमें हो क्या एक ही दिन में होगा। ये आपको मान लीजिए फर्स्ट मीटिंग में हो जाएगा स्टेज फर्स्ट, और स्टेज सेकंड जो होगा वो आपका सेकंड मीटिंग में कराया जाएगा या आफ्टरनून में कराया जाएगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे आपका कराया जाएगा, दोनों एक ही दिन में होगा। आप लोग ये चीज़ एज लिमिट और सैलरी के बाद दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। जो सबसे पहले कैटेगरी फर्स्ट आती है, देखिए यहाँ पे जो एज लिमिट रखा गया है अट्ठारह से पच्चीस, ठीक है। स्टिपेंडेड ट्रेनिंग यानी कि डिप्लोमा लगे अट्ठारह से पच्चीस यहाँ पे एज लिमिट रखा गया है। साथ साथ एससी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, ठीक है, ये भी आप जान लीजिए। और यहाँ पे जो सैलरी रहने वाली है, सैलरी आपको जो फर्स्ट मंथ होगा, ठीक है, फर्स्ट मंथ में आपको सोलह हज़ार दी जाएगी ट्रेनिंग पीरियड में। उसके बाद फिर आपको छः महीने बाद आपको अट्ठारह हज़ार आपकी सैलरी हो जाएगी। स्टेपेंड होता है, एक तरह सैलरी होती है, ठीक है। आपको मतलब पहले महीने आपको छः सोलह हज़ार रहेगी, उसके बाद छः महीने बाद ये जो आपकी सैलरी बढ़ के हो जाएगी अट्ठारह हज़ार। उसके बाद फिर आपका लेवल छः के अंदर आपका वेतन आएगा जो कि होगा पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। लेवल सिक्स के अंदर आएगा ये, और ए टी ए डी भी आपको यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रेनिंग होने के बाद ही आपको इतना होगा, ठीक है।
आगे यहाँ पे जो आपकी पोस्ट आती है आईटीआई वालों के लिए कैटेगरी सेकंड में, इनका जो एज रखा गया है अट्ठारह से चौबीस रखा गया है। एससी को पाँच साल का और ओबीसी को आपका यहाँ पे तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। यहाँ पे जो सैलरी रहने वाली है पहले महीने में वो दस हज़ार पाँच सौ रहेगी। दूसरे आपका जो फिर आपका जो नेक्स्ट सिक्स मंथ होगा उसमें आपका दूसरे वर्ष में आपका जो होगा ये बारह हज़ार पाँच सौ रुपये आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो आपकी सैलरी रहने वाली है आपका लेवल थ्री के अंदर आपका सैलरी होगी, कंप्लीट होने के बाद ट्रेनिंग इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये आपकी सैलरी रहेगी। और जहाँ पे जो टी ए डी ए होता है वो भी आप सभी लोग को दिया कर सकते हैं। तो उम्मीद दोस्तों आप सभी लोग को वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा। वीडियो अच्छा है इसको लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया चाहूँगा सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank for watching this video.